हेलो फ्रेंड्स, सब्सक्राइब कीजिए अभिषेक राज को और बेल आइकन को भी प्रेस।
अभिषेक राज। आज हम बात कर रहे हैं electronics corporation of India limited के बारे में, जो कि हैदराबाद में इसका कंपनी है और यहाँ पे एक नोटिफिकेशन जारी किया गया है ITI के लिए, बीटेक के लिए और DIPLOMA के लिए, तीनों के लिए है। और बहुत अच्छा पोस्ट है, बहुत ज़्यादा पोस्ट है, जहाँ पे आपको कॉन्ट्रैक्ट पे काम करना होगा। कॉन्ट्रैक्ट पे ये वैकेंसी निकाली गई है। इसके बारे में हम बात करेंगे पूरा डिटेल्स में। तो चलिए सबसे पहले आपको बताते हैं कि इस कंपनी की वेबसाइट पर आने के लिए सबसे पहले आपको गूगल में, आप गूगल में W dot E C I L dot C O dot in ये डालेंगे तो ये पेज खुलेगा। इस पेज पे आपको बहुत सारे ऑप्शन दिखेंगे। सबसे जो लास्ट, सेकंड लास्ट ऑप्शन है ये कैरियर। इसके बाद हम इसमें आएंगे ई रिक्रूटमेंट में, तो इसके बाद ये पेज खुल जाएगा। और इस पेज के जो पहला लाइन है ये देख रहे होंगे यहाँ पे, click here to apply various contract position, और इसी में आपको अप्लाई करना होगा। इसको डिटेल्स में जाने के इस पर हम क्लिक करेंगे और आगे देखते हैं इसमें क्या दे रखा है। इसके बाद देखिए यहाँ पे डिटेल, डिटेल्स एडवर्टाइजमेंट लिखा हुआ है, यहाँ से आप डिटेल्स में एडवर्टाइजमेंट को डाउनलोड करके समझ सकते हैं, पढ़ सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे अप्लाई करने के लिए यहाँ पे आपको क्लिक करना होगा, यहाँ से आप अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद बहुत सारे इंस्ट्रक्शन लिखे हुए हैं, आप समझ सकते हैं इसको अच्छे से पढ़ के। इसके बाद यहाँ पे जो डेट है छब्बीस बारह, छब्बीस दिसंबर से शुरू है और इसका जो लास्ट डेट है पाँच जनवरी है। इसी के बीच में आपको फॉर्म अप्लाई करना होगा। तो काफ़ी जल्दीबाजी में आपको फॉर्म अप्लाई करना होगा, पोस्ट भी बहुत ज़्यादा है। तो चलिए शुरू करते हैं, इसको डाउनलोड करते हैं और देखते हैं इसमें किस तरीके से अप्लाई करना होगा। तो ये नोटिफिकेशन डाउनलोड हो चुका है और इसमें देखेंगे हम कि इसका जो मुख्यालय है वो हैदराबाद में है और यहाँ पे क्लियरली लिख चुका है कि प्योरली ऑन कॉन्ट्रैक्ट बेसिस, ये कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे जॉब है। आ, आपको कॉन्ट्रैक्ट किया जाए आपके साथ कुछ महीनों के लिए और इसमें आपको अप्लाई करना होगा इसी तरह से। जो पहला पोस्ट है वो जूनियर टेक्निकल ऑफिसर के लिए, इसमें जो कॉन्ट्रैक्ट पे आपको बुला रखा है इसमें चौदह सौ सत्तर सीट है और इसमें आपका एज इकतीस बारह दो हज़ार अट्ठासी के बाद होना चाहिए। इससे पहले आपका एज है तो आप इसे अप्लाई नहीं कर सकते हैं। इसमें इकतीस बारह दो उन्नीस सौ अट्ठासी के बाद जिसका जन्म हुआ वो अप्लाई कर सकता है पोस्ट वन के लिए। इसमें जो सैलरी है उन्नीस हज़ार एक सौ अट्ठासी रुपये पर मंथ है। इसके बाद नेक्स्ट जो पोस्ट है जूनियर कंसल्टेंट का फील्ड ऑपरेशन ऑन कॉन्ट्रैक्ट, इसमें तीन सौ पंद्रह पोस्ट है और इसके लिए आपका जो डेट ऑफ बर्थ इकतीस बारह उन्नीस सौ तिरानवे के बाद होना चाहिए और इसके लिए जो सैलरी है सत्रह हज़ार छः सौ चौवन रुपया पर मंथ है। इसके बाद हम आएंगे जूनियर कंसल्टेंट फील्ड ऑपरेशन के लिए, इसमें ये भी कॉन्ट्रैक्ट पे है और इसका भी जो सीट है तीन सौ पंद्रह है और इसमें जो डेट, इसका जो डेट है इकतीस बारह उन्नीस सौ तिरानवे है। इसके बाद आपका जन्म होना चाहिए। इसके लिए जो सैलरी है सोलह हज़ार बयालीस रुपया पर मंथ है। इसके बाद टी और डी ए का बेनिफिट आपको अलग से मिलेगा, इसमें दूसरा नंबर में यही लिख रखा है। इसके बाद हम बात करेंगे कॉन्ट्रैक्ट पीरियड का, ये तीन महीने के लिए कॉन्ट्रैक्ट करेगा शुरू में आपसे, और तीन महीने आपका सक्सेसफुली कंप्लीट होता है, हो जाता है तो आपको दो मंथ और बढ़ा दिया जाएगा। और ये डिपेंड करता है प्रोजेक्ट के रिक्वायरमेंट पे, अगर प्रोजेक्ट ज़्यादा दिन तक चलेगा तो आपका जॉब ज़्यादा दिन तक रहेगा। ये तीन महीना कोई कंपलसरी नहीं, आगे बढ़ाया भी जा, जा सकता है। नेक्स्ट जो है क्वालिफिकेशन, पोस्ट वन के लिए आपके पास बीटेक की डिग्री होनी चाहिए, और जो ब्रांच है electronics communication engineering, electrical engineering, electronics and instrumentation engineering, mechanical engineering, इसके बाद कंप्यूटर साइंस वाले इसमें अप्लाई कर सकते हैं जो बीटेक में सिक्सटी परसेंट मार्क्स से पास हुए हैं। इसके बाद पोस्ट नंबर दो के लिए बात करें हम तो इसमें भी आपको पास DIPLOMA का सर्टिफिकेट होना चाहिए, और ये diploma electronics communication, electrical and electronics instrumentation, electrical engineering, इसके बाद मैकेनिकल इंजीनियरिंग, इसके बाद कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग इत्यादि में DIPLOMA किया और साठ परसेंट मार्क्स के साथ आपने पास किया है तो आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद हम बात करेंगे पोस्ट नंबर थ्री के लिए। इसमें ITI पास स्टूडेंट जो दो ईयर का कोर्स किए हैं, ITI में एक साल का भी कोर्स होता है, दो साल का भी होता है, लेकिन जो दो साल वाले कोर्स किए हैं जैसे फिटर हो गया, टर्नर मशीन इत्यादि, तो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए जो ट्रेड दे रखा है इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक्स, इसमें इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक्स वाले अप्लाई करेंगे। इसके साथ इलेक्ट्रॉनिक्स वाले जो रेडियो एंड टीवी के लिए जो मैकेनिक्स होते हैं वो, इसके बाद इलेक्ट्रिकल एंड फिटर, इलेक्ट्रिकल मतलब इलेक्ट्रीशियन और फिटर वाले इसमें अप्लाई करेंगे। और मेथड ऑफ सिलेक्शन क्या रहेगा, ये प्योरली ऑन कॉन्ट्रैक्ट बेसिस है, कॉन्ट्रैक्ट पे आपको रखा जाएगा। आ, और इसमें सिलेक्शन जो होगा वो मेरिट बेस पे होगा। आपका जो ITI में जो नंबर है उसके अनुसार आपको मेरिट लिस्ट यहाँ जारी की जाएगी। तो मेरिट लिस्ट पर आपका सिलेक्शन होगा, मेरिट के अनुसार होगा। तो नेक्स्ट जो यहाँ पे लिख रखा है नोट में कि जो मिनिमम छः मंथ का आपके पास इंडस्ट्रियल एक्सपीरियंस होना चाहिए, और छः महीने से कम एक्सपीरियंस है तो आप इसे अप्लाई नहीं कर सकते हैं, और उसको प्रीफरेंस मिलेगा, जिसका छः मंथ से ज़्यादा एक्सपीरियंस है उसको ज़्यादा वेटेज दिया जाएगा। और इसके बाद हम बात करेंगे ये जोन वाइज यहाँ पे आपको सिलेक्शन डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जाएगा। वो यहाँ पे हैदराबाद है पहला, इसके बाद न्यू दिल्ली, इसके बाद बेंगलुरु।